एक ही वर्ड, ज़बरदस्त। यस दोस्तों, Ek Villain Returns का अभी ट्रेलर देखा मैंने। आज वो एनर्जी नहीं है मुझमें because मेरी तबीयत एज I said दो दिन से ठीक नहीं है। बट और एक्चुअली ये वीडियो देखने के बाद I mean trailer देखने के बाद मुझमें उतनी एनर्जी नहीं थी कि मैं वीडियो बनाऊं, लेकिन वो ट्रेलर देखने के बाद भी वो मन किया यार कि इतना फाड़ू ट्रेलर देखा है ना कि यार थोड़ा तो बात कर लूँ मैं इस ट्रेलर के बारे में। सरप्राइजिंगली, एक्चुअली not surprisingly, मुझे पता था Arjun Kapoor जब भी निगेटिव रोल्स या फिर विलेनियस रोल में आता है ना, तब वो एक अलग Arjun Kapoor बन जाता है रैदर देन कॉमेडी। या फिर जब भी Arjun Kapoor कोई, I mean simple है ना, जब भी Arjun Kapoor का आप रोल देखो, एक तो लव रोल वगैरह उसको एक्टिंग नहीं आती है, लेकिन जब वो विलेनियस कैरेक्टर में उसको जब आप एक डार्क शेड देते हो उसके कैरेक्टर को, वो सबका बाप बन जाता है। I mean या it's not easy, but पता नहीं क्यों भाई उसमें कुछ तो है कि वो विलन सूट होता है एज अ विलन। अब Ek Villain Returns trailer देखने के बाद मैं ये कहूँगा कि ये जो ट्रेलर में हमने देखा ना, शायद इससे भी कुछ अलग है इसमें, इस मूवी में। हालांकि Ek Villain पार्ट वन और टू की यहाँ पे कंपेयर करने नहीं वाला मैं। Ek Villain पार्ट वन मुझे ठीक लगा था, और मुझे ना Ek Villain की बात करूँ ना, जो पहला पार्ट था मुझे बहुत ईजी लगा था। मुझे उस मूवी से कुछ अलग एक्सपेक्टेशंस थी। मुझे लगा था क्या पता शायद सिद्धार्थ मल्होत्रा ही इस सब के पीछे हो और रितेश पे नाम आ रहा होगा, कुछ अलग लगा था। लेकिन वो जब मूवी देखा ना मैंने, वो प्लेन मूवी हो, हुआ था। हाँ, मुझे बहुत पसंद आई थी, वो वन टाइम वॉच थी, लेकिन दूसरे टाइम वापस आप नहीं देख सकते हो। हाँ, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ अभी भी ट्रेलर में जो दिखा है इन लोगों ने यही हो सकता है, या फिर मुझे अभी भी एक मन में है कि यार कुछ अलग है, ट्रेलर में भी हमने जो देखा है उससे भी कुछ अलग है। कुछ जॉन का, दिशा का जो रोल है, इनफैक्ट Arjun Kapoor और तारा का, क्या पता यार कुछ अलग टाइप का देखने को मिलेगा। ये एक होप, होप है। अब बॉलीवुड है, मूवीज़ की स्टोरीज़ में ज़्यादा कुछ एक्सपेक्टेशंस नहीं कर सकते, लेकिन तो भी मैं कहूँगा थ्रिलर मूवीज़ में हम एक्सपेक्टेशंस कर सकते हैं। तो डेफिनेटली ट्रेलर देखने के बाद मुझे ये लगता है कि ये मूवी अच्छा कर सकती है बिजनेस, अगर इस मूवी का बजट सेवेंटी, सिक्सटी फाइव, सेवेंटी हो तो। हंड्रेड करोड़ अगर इस मूवी का बजट जाता है तो भाई तो मुश्किल है, अभी भी है। मतलब ये नहीं बोल रहा हूँ कि नहीं, आ, मतलब बजट क्रॉस नहीं करेगी हंड्रेड होगा तो, बट थोड़ा मुश्किल है। बट मज़ा आया देख के, ट्रेलर फाड़ू है बॉस। मैं ज़रूर एक्चुअली सच बोलूँ तो रिकमेंड करने के लिए आज वीडियो बनाया है। आपको कैसा लगा ट्रेलर ज़रूर बताइए। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। Thank you.